टीवी इंडस्ट्री की फेमस एक्ट्रेस Sudha Chandran के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जो खूबसूरती, हुनर और हौसले की एक अच्छी मिसाल हैं। सुधा जी का एक पैर नकली है, लेकिन उन्होंने अपनी इस कमी को सफलता के आगे नहीं आने दिया। केरल के मिडिल क्लास फैमिली में सुधा बचपन से ही डांस का शौक रखती थीं। महज तीन साल की छोटी सी उम्र में उन्होंने भारतीय शास्त्रीय नृत्य सीखना शुरू कर दिया था। उन्होंने पिचहत्तर से अधिक स्टेज शो किए, लेकिन उनके जीवन में एक ऐसा मोड़ आया जो सुधा की जिंदगी को पूरी तरह पलट गया। सत्रह साल की उम्र में हुए एक हादसे में सुधा का पैर काटना पड़ गया था। वो मद्रास से तमिलनाडु माता पिता के साथ सफर कर रही थीं जब वो एक भयानक सड़क हादसे का शिकार हो गईं। इस हादसे में उनके दोनों पैर जख्मी हो गए। सही इलाज न मिलने पर उनका दाहिना पैर गैंग्रीन का शिकार हो गया और उसे काटने के अलावा और दूसरा कोई ऑप्शन नहीं था। उस एक्सीडेंट के बाद सुधा के पास जीने की कोई वजह नहीं थी। एक वेबसाइट को दिए इंटरव्यू में सुधा कहती हैं कि उस वक्त मैंने अपने पिता से कहा था, हो सके तो मुझे मार दो, मैं जीना नहीं चाहती। सुधा का कहना है कि वो अपने माता पिता पर बोझ बनकर नहीं जीना चाहती थी। हालांकि उस वक्त उनके पिता ने उन्हें संभाला और कहा कि वो उनके पैर बनकर साथ देंगे। उन्होंने अपने दिए हुए इस वादे को आखिरी सांस तक पूरा किया। वो कहती हैं कि प्रोस्थेटिक लेग के साथ वो चेन्नई से मुंबई आई, डांस सीखना फिर से शुरू किया। हालांकि कई बार खून निकल जाता था और वो बाथरूम में जाकर रोती थी। उस हादसे के बाद उन्हें अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए तीन साल लगे। सुधा ने बताया कि जब पहली बार नकली पैर के साथ नाची तो वो खबर बन गई, जिस पर फिल्म भी बनी। लोग उनकी फिल्म के पोस्टर की पूजा करते थे। सुधा की पहली फिल्म मयूरी थी, जिसके बाद भी उन्होंने कई फिल्मों में काम किया। लेकिन साल दो हज़ार एक में मिले एकता कपूर के शो कहीं किसी रोज में रमोला सिकंदर का किरदार उनके लिए टर्निंग पॉइंट साबित हुआ। साल उन्नीस सौ चौरानवे में Sudha Chandran ने असिस्टेंट डायरेक्टर रवि डंग से शादी की। दोनों की मुलाकात फिल्म के सेट पर हुई थी और पहली नजर में ही दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे। दोनों ने शादी का फैसला लिया, लेकिन इसके लिए सुधा की मां तैयार नहीं थी। एक इंटरव्यू में सुधा ने बताया था कि उनकी मां नहीं चाहती थी कि वो अपनी कास्ट से बाहर व फिल्म इंडस्ट्री से जुड़े किसी शख्स से शादी करें। उनकी मां चाहती थी कि वो तमिल ब्राह्मण से शादी कर लें, लेकिन सुधा रवि से शादी करना चाहती थी और वो भी अपनी मां के आशीर्वाद के साथ। सुधा ने किसी तरह अपनी मां को शादी के लिए मनाया। सुधा आज भी इंडस्ट्री में एक्टिव हैं और उन्होंने अपनी विकलांगता को कमजोरी नहीं बनने दिया।
Nari से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो, फेसबुक को लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।